Hello and welcome friends. दोस्तों, आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं NCERT Class 9 के हिस्ट्री का first chapter the French Revolution यानी फ्रांसीसी क्रांति। हम इसको कन्वेंशनल वे में नहीं पढ़ेंगे, हम इसे एक नए अंदाज और एक नए तरीके से पढ़ेंगे। तो आइए देखते हैं कि हम French Revolution को किस तरह से पढ़ने वाले हैं। हम इस पूरी टॉपिक को छः पार्ट्स में पढ़ेंगे। पहले पार्ट में मैं आपको बताऊंगा इम्पोर्टेंस ऑफ French Revolution यानी फ्रांसीसी क्रांति का वर्ल्ड हिस्ट्री में क्या महत्व है। पार्ट टू में हम पढ़ेंगे Causes of French Revolution यानी फ्रांसीसी क्रांति होने के कौन-कौन से कारण थे। पार्ट थ्री में हम पढ़ेंगे Socio-economic condition of France यानी फ्रांसीसी क्रांति के दौरान और उससे पहले फ्रांस में किस तरह का समाज था और वहाँ की इकोनॉमिक कंडीशन कैसी थी। पार्ट फोर में मैं आप लोगों को फ्रांसीसी क्रांति की कहानी सुनाऊंगा। जिस तरह दादा दादी कहानी सुनाते हैं उसी तरह से फ्रांसीसी क्रांति की कहानी मैं आप लोगों को सुनाऊंगा। पार्ट फाइव में मैं आप लोगों को French Revolution की टाइमलाइन बताऊंगा, यानी फ्रांसीसी क्रांति के दौरान जो जो इवेंट्स हुए, जो जो घटनाएं हुई, वो कब कब हुई, ये मैं आपको बताऊंगा। And in the last part, that is part six, we are going to have a detailed study as per the NCERT book. यानी NCERT book में जिस तरह से French Revolution को लिखा गया है, हम उसी फ्लो में उसको पूरी डिटेल के साथ पढ़ेंगे। तो चलिए देखते हैं French Revolution का इम्पोर्टेंस क्या है। French Revolution के दौरान बहुत से न्यू आइडियाज़ और नए कॉन्सेप्ट्स की उपज हुई और आगे चलकर इन्हीं आइडियाज़ और कॉन्सेप्ट्स को बहुत सारे कंट्रीज़ ने अपनाया। जो कॉन्सेप्ट सबसे ज़्यादा सराहा गया और जिसका इस्तेमाल बहुत सारी कंट्रीज़ में हुआ वह था separation of powers. Separation of powers means that the power of the government should be distributed among its three organs. These three organs are the legislative, the part that makes the law, The executive, the part that executes the law, and the judiciary, the part that interprets the law. इस तरह का सेपरेशन ऑफ पावर्स हम इंडिया में भी देखते हैं। इंडिया में भी सरकार के तीन अंग हैं, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशियरी। इस कॉन्सेप्ट को देने वाले फिलोसोफर का नाम था मॉन्टेस्क्यू। French Revolution का दूसरा इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन था republican form of government. In a republican form of government the people elect their rulers. इसको हम डेमोक्रेसी भी कहते हैं। लेकिन ऐसा नहीं था कि फ्रांस पहली कंट्री थी जहां डेमोक्रेसी आई, लेकिन French Revolution से बहुत सारे देश इंस्पायर हुए। उसी तरह से लोगों को French Revolution के दौरान फंडामेंटल राइट्स भी मिले, जो एक वाइब्रेंट डेमोक्रेसी की पहचान है। The right to life, freedom of speech, freedom of opinion, equality before law जैसे अधिकार फ्रेंच लोगों को पहली बार मिला था। French Revolution के दौरान फ्रांसीसी लोगों के बीच एक सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंगनेस बना। क्रांति के दौरान जब बहुत सारे लोग एक दूसरे के संपर्क में आए तो उनके बीच अपनापन बढ़ा और गहराता चला गया। इसकी वजह थी कि उन लोगों ने कुछ नई चीज़ें की और कुछ नए विचारों को फैलाया, जैसे कि ला पात्रे यानी फादरलैंड। जिस तरह हम भारत को भारत माता कहते हैं, इसी तरह से वो फ्रांस को ला पात्रे कहते थे और कहते हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि कोई किसी को सर और मैडम नहीं कहेगा, सब एक दूसरे को सितोयां यानी सिटीजन कहेंगे। इससे लोगों के बीच जो दूरियां थी वह कम हुई। उन लोगों ने एक नया फ्लैग यानी झंडा भी बनाया जिसमें तीन रंग हैं। साथ ही नेशनल एंथम भी बनाया जिसे मार्सेयस कहते हैं। The concept of nation state also emerged during French Revolution, which endorsed that a country is not known only by its territory but also by its people. And this gave rise to the feeling of nationalism. एक देश की पहचान सिर्फ उसके ज़मीन के टुकड़े के साइज़ और सीमाओं से नहीं होती, बल्कि वहाँ बसे लोगों से होती है। और एक देश नेशन स्टेट तभी बनता है जब उस देश में बसने वाले लोग एक दूसरे के साथ common history, common culture, common language या किसी और वजह से एक दूसरे के साथ जुड़ते हैं।
आइए अब हम देखते हैं French Revolution होने के पीछे कौन-कौन से कारण थे। सबसे पहले इकोनॉमिक कॉजेज पे नज़र डालते हैं। Point A, rising prices of food. खाने पीने के सामान की कीमतों में वृद्धि। खाने पीने के सामान महंगे होते जा रहे थे। Point B, no increase in wages. खाने पीने के सामान महंगे होते जा रहे थे लेकिन लोगों की कमाई नहीं बढ़ रही थी। Point C, less harvest due to drought and hail. खाने पीने के सामान की सप्लाई में कमी आ गई थी और उसकी वजह थी कि फसलें सूखा और ओला गिरने की वजह से बर्बाद हो गई थी। D, non availability of food leading to subsistence crisis. खाने पीने के सामान की सप्लाई बहुत ही कम थी जिसकी वजह से सबसिस्टेंस क्राइसिस हो गया। हम जानते हैं कि एक इंसान की तीन बेसिक रिक्वायरमेंट्स होती हैं, रोटी, कपड़ा और मकान। जब सबसिस्टेंस क्राइसिस होता है तो लोग कपड़ा और मकान तो भूल ही जाते हैं, साथ ही रोटी का इंतज़ाम करना भी भारी पड़ता है। तो जब इंसान को अपने आप को ज़िंदा रखने के लिए रोटी का इंतज़ाम करना मुश्किल हो जाता है, इस सिचुएशन को सबसिस्टेंस क्राइसिस कहते हैं। यह पॉइंट भी याद रखिएगा कि फ्रांस में 1715 से 1789 के बीच 50 लाख पॉपुलेशन इंक्रीज हुआ था, जिसकी वजह से खाने पीने की सामान की डिमांड बढ़ी थी। अब सोशल कॉजेज देखते हैं। Unbalanced social structure where rich have all privileges but not paying taxes. France में सारे टैक्स सिर्फ और सिर्फ गरीब लोग ही देते थे, लेकिन प्रिविलेजेस अमीर लोगों को मिलता था। इससे समाज में असंतोष था और French Revolution होने का यह एक बहुत बड़ा कारण बना। Point B, poors were paying all types of taxes. जैसे कि हमने पिछले पॉइंट में देखा कि गरीब ही सारा टैक्स पे करते थे और बाकी का समाज उनके दिए टैक्स के पैसों से मजे करता था। अमीरों और गरीबों के बीच जो खाई थी उसकी वजह से समाज में काफ़ी असंतोष था। नेक्स्ट में है intellectual causes, that is impact of philosophers and thinkers. Philosophers और थिंकर्स का एक बहुत बड़ा रोल रहा है फ्रांसीसी क्रांति में। इन फिलोसोफर्स ने आम जनता को जागरूक किया और बताया कि monarch is not divine, his power should be controlled. Monarch या राजा ईश्वर का रूप नहीं होता, वह भी इंसान होता है और इसलिए उसके पावर को कंट्रोल करना जरूरी है। इसका मतलब यह है कि राजा अपनी मनमानी नहीं कर सकता।
And the people should decide who will govern them. और बेहतर ये होगा कि देश में लोकतंत्र हो, जहां लोग यह तय करें कि देश का रूलर कौन होगा। Point number four, political causes. A, monarch was not intelligent. France का जो राजा था लुई सिक्सटीन्थ, वह एक अच्छा रूलर नहीं था। वह अच्छे डिसीजंस नहीं ले पाता था। Point B, and he was not aware of the conditions of the people. वह जनता के मसलों और परेशानियों से अवगत नहीं था। उसे पता नहीं चला कि जनता का बुरा हाल है और वह किसी भी वक्त विद्रोह कर सकती है। लास्ट पॉइंट है immediate causes. Formation of National Assembly which decided to make a constitution and overthrow the monarch. Third state के लोगों ने नेशनल असेंबली बनाई और यह संकल्प लिया कि यह लोग मिलकर एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे और उसके बाद राजा को गद्दी से हटा देंगे और लोकतंत्र की स्थापना करेंगे। आइए अब Socio-economic condition of France पे एक नज़र डालते हैं। देखते हैं कि फ्रांस में समाज किस तरह का था और वहाँ देश और लोगों की इकोनॉमिक कंडीशन कैसी थी। फ्रांस का समाज तीन वर्गों में बटा हुआ था, फर्स्ट स्टेट, सेकंड स्टेट और थर्ड स्टेट। फर्स्ट स्टेट के लोगों को क्लर्जी कहा जाता था। यह लोग चर्च से जुड़े होते थे, जैसे कि पोप, बिशप्स और फादर्स। सेकंड स्टेट के लोगों को नोबिलिटी कहा जाता था। इसके अंतर्गत फ्यूडल लॉर्ड्स और मिनिस्टर्स आते थे। थर्ड स्टेट में गरीब और मजदूर लोग आते थे। साथ ही कुछ big businessman, merchants, court officials, lawyers इत्यादि आते थे। और इसकी वजह यह थी कि इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन 1760 में स्टार्ट हो चुका था और छोटे-छोटे इंडस्ट्रीज़ यूरोप के कई देशों में लग चुके थे और एक नया क्लास उभर कर सामने आया जिसे मिडिल क्लास कहा जाने लगा। फर्स्ट स्टेट की जनसंख्या एक लाख थी, सेकंड स्टेट की जनसंख्या चार लाख थी और थर्ड स्टेट की जनसंख्या 270 लाख थी। फर्स्ट स्टेट और सेकंड स्टेट कोई टैक्स नहीं देते थे। सारा टैक्स थर्ड स्टेट के लोगों से वसूला जाता था। इस पिक्चर को देखिए, यहाँ एक थर्ड स्टेट का आदमी अपने ऊपर फर्स्ट स्टेट और सेकंड स्टेट का बोझ ढो रहा है।
तो चलिए अब वहाँ के राजा, जिसे लोग मोनार्क कहते हैं, उसके बारे में जानते हैं। French Revolution के दौरान फ्रांस के मोनार्क थे Louis sixteenth. Louis sixteenth Bourbon dynasty से बिलोंग करते थे। लुई सिक्सटीन्थ की शादी हुई थी ऑस्ट्रियन प्रिंसेस मारी एंटोनियट से। मारी एंटोनियट सिर्फ उनकी बीवी ही नहीं थी, बल्कि उनके सलाहकार भी थी। ऐसा माना जाता है कि वह एक बुरी सलाहकार थी। जब भी वो कोई सलाह देती थी तो कुछ अनर्थ ही होता था। राजा और रानी वर्साई के एक आलीशान महल में रहते थे। देखिए उस महल की कुछ तस्वीरें। जब लुई सिक्सटीन्थ ने राजपाट संभाला तो देखा कि शाही खजाना बिल्कुल खाली हो चुका है। खजाने का खाली होने की वजह क्या थी, आइए जानते हैं। नंबर वन, फ्रांस हमेशा किसी न किसी युद्ध में बिजी रहता था और युद्ध लड़ने के लिए काफ़ी पैसों की ज़रूरत पड़ती है। अमेरिका में ब्रिटेन के थर्टीन कॉलोनीज थे। अमेरिका ने फ्रांस की मदद लेकर ब्रिटेन को हराया और इंडिपेंडेंट हो गया। इस लड़ाई से अमेरिका को आज़ादी मिल गई, मगर फ्रांस को कुछ नहीं मिला। Point number two, maintenance of palace of Versailles. Versailles के पैलेस के रख रखाव में ही बहुत पैसे खर्च होते थे। साथ ही राजा के दरबार को चलाना, मिनिस्टर्स के पेमेंट इत्यादि में भी काफ़ी खर्च होता था। ऊपर से रानी भी बहुत ज़्यादा खर्चीली थी। साथ ही और भी खर्चे थे, जैसे यूनिवर्सिटी को चलाना इत्यादि। पॉइंट नंबर थ्री, बहुत बड़ा अमाउंट इंटरेस्ट पेमेंट में चला जाता था। वॉर करने के लिए मोनार्क ने एक बिलियन लेवर्स का लोन लिया था, जिसकी वजह से टोटल लोन टू बिलियन लेवर्स से ज़्यादा हो गया था। इस लोन पे मनी लेंडर्स को टेन परसेंट इंटरेस्ट देना पड़ता था। Point number four, those who were rich and wealthy never paid any taxes. अमीर लोग टैक्स नहीं देते थे, टैक्स सिर्फ गरीब लोग देते थे। अगर अमीरों से भी टैक्स वसूला जाता तो खजाना इतनी जल्दी खाली नहीं होता। तो हमने देखा शाही खजाना क्यों खाली था। अब आइए देखते हैं आम जनता की इकोनॉमिक कंडीशन कैसी थी।
Point number one, there was frequent subsistence crisis. France में अक्सर सबसिस्टेंस क्राइसिस वाली सिचुएशन बन जाती थी। हम जानते हैं कि एक इंसान की तीन बेसिक रिक्वायरमेंट्स होती हैं, जैसे रोटी, कपड़ा और मकान। जब सबसिस्टेंस क्राइसिस होता है तो लोग कपड़ा और मकान तो भूल ही जाते हैं, साथ ही रोटी का इंतज़ाम करना भी भारी पड़ता है। तो जब इंसान को अपने आप को ज़िंदा रखने के लिए रोटी का इंतज़ाम करना मुश्किल होता है, इस सिचुएशन को सबसिस्टेंस क्राइसिस कहते हैं। Point number two, there was lot of unemployment. काफ़ी सारे लोग बेरोजगार थे। Point number three, wages of the people were very low. जिन लोगों के पास नौकरी थी उनके वेजेस बहुत ही कम थे। Point number four, third state were only tax payers. एक तो लोग बेरोजगार थे और जिनके पास नौकरियां थी उनको वेजेस कम मिलते थे, ऊपर से उनको ही टैक्स भी देना पड़ता था। इन सब की वजह से गरीब लोगों की हालत बद से बदतर होती जा रही थी। Point number five, food prices were increasing. खाने पीने की वस्तुओं की बढ़ती हुई कीमतों ने आग में घी का काम किया। कुल मिलाकर आम जनता का बहुत ही बुरा हाल था। अब हम पार्ट फोर में पहुंच चुके हैं और अब मैं आप लोगों को French Revolution की कहानी सुनाऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यह कहानी है एटीन्थ सेंचुरी फ्रांस की, जो यूरोप का एक कंट्री है। वहाँ के राजा थे लुई सिक्सटीन्थ, जो बर्बन डायनेस्टी के थे। उनकी पत्नी थी मैरी एंटोनियट, जो एक ऑस्ट्रियन प्रिंसेस थी। दोनों ही पेरिस के नज़दीक वर्साई नाम के सिटी में अपने आलीशान महल में रहते थे। इस पैलेस का नाम पैलेस ऑफ वर्साई था। राजा और रानी एक शानो शौकत की ज़िंदगी जी रहे थे। लुई सिक्सटीन्थ जब राजा बने तो उन्होंने देखा कि उनका शाही खजाना लगभग खाली हो चुका है और उसकी वजह यह थी कि फ्रांस हमेशा किसी न किसी युद्ध में बिजी रहता था। लेकिन इसके अलावा भी कुछ और प्रॉब्लम्स थे फ्रांस में, जैसे कि वहाँ फसलें सूखा और ओला गिरने की वजह से बर्बाद हो जाती थी, जिससे सबसे ज़्यादा गरीब और मजदूर प्रभावित होते थे।
और फिर फ्रांस में 50 लाख पॉपुलेशन भी बढ़ गया था, जिसकी वजह से लोग बेरोज़गार थे, खाने पीने की सामान की कमी थी और फूड आइटम्स के प्राइसेस भी दिन ब दिन बढ़ रही थी। राजा और उनके दरबारी शाही खजाने को भरने का उपाय सोचने लगे। तभी रानी ने सुझाव दिया, क्यों ना टैक्स बढ़ा दिया जाए, क्योंकि राजा और रानी को अपने राज्य के जनता की प्रॉब्लम्स का ज्ञान नहीं था, तो राजा को लगा कि रानी का सुझाव अच्छा है। लेकिन टैक्स बढ़ाना सिर्फ राजा के हाथ में नहीं था, इसके लिए एक स्टेट जनरल की मीटिंग ऑर्गेनाइज करनी पड़ती और वहीं वोटिंग के द्वारा इस प्रस्ताव को पास करना पड़ता। तो 175 इयर्स के बाद फिर से स्टेट जनरल की मीटिंग बुलाई गई। फर्स्ट स्टेट के 300, सेकंड स्टेट के 300 और थर्ड स्टेट के 600 रिप्रेजेंटेटिव्स ने इसमें हिस्सा लिया। प्रस्ताव रखा गया कि टैक्स बढ़ाया जाएगा, लेकिन अभी वोटिंग होना बाकी था। अभी तक यह परंपरा चली आ रही थी कि हर स्टेट के पास एक वोट होता था, इसलिए इस प्रस्ताव का पास होना तय था। लेकिन थर्ड स्टेट वालों ने कहा कि वोटिंग ग्रुप के हिसाब से नहीं, ग्रुप में कितने मेंबर्स हैं उसके हिसाब से होना चाहिए। यानी कि अब थर्ड स्टेट के पास 600 वोट्स हो जाएंगे। लेकिन इस बात को लेकर फर्स्ट स्टेट, सेकंड स्टेट और थर्ड स्टेट के बीच बहस होने लगी और मामला बिगड़ता चला गया। थर्ड स्टेट के लोगों ने मीटिंग को बॉयकॉट किया और नारा लगाते हुए मीटिंग से बाहर निकल गए। कुछ दिनों के बाद थर्ड स्टेट के लोग एक टेनिस कोर्ट में इकट्ठा हुए और अपने आप को नेशनल असेंबली घोषित कर दिया और यह शपथ ली कि अब यह लोग एक कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट करेंगे और उसके बाद मोनार्क को सत्ता से उखाड़ फेंकेंगे। अभी कॉन्स्टिट्यूशन बनने का काम चल ही रहा था कि थर्ड स्टेट के लोगों ने बेस्टाइल फोर्ट पे हमला कर दिया। दरअसल उनको लगा कि राजा के सैनिक शहर में गश्त कर रहे हैं और वह थर्ड स्टेट के लोगों को मारना चाहती है, इसलिए थर्ड स्टेट के लोगों ने अपने आप को एकजुट किया ताकि वह सेना से लड़ सके। लेकिन सेना से लड़ने के लिए हथियार की ज़रूरत थी और हथियार हासिल करने के लिए उन्होंने बेस्टाइल फोर्ट पे हमला किया।
उन्हें लगा था कि बेस्टाइल फोर्ट जो एक प्रिजन है, वहाँ कैदी रहते हैं तो वहाँ उनको हथियार मिलेगा। उन्हें वहाँ हथियार तो नहीं मिला, मगर उन लोगों ने वहाँ से सात कैदियों को रिहा कर दिया और बेस्टाइल फोर्ट के एक एक ईंट को अलग कर दिया। फ्रांस में माहौल बहुत ही टेंशन वाला बन गया था। शहर से लेकर गांव तक हर जगह छोटी छोटी वारदातें होने लगी। अब नेशनल असेंबली ने कॉन्स्टिट्यूशन बना लिया था और फ्रांस में कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की को इस्टेब्लिश कर दिया। लेकिन इसकी वजह से मोनार्क के पावर्स बहुत ही लिमिटेड हो गए, क्योंकि राजा को अब कॉन्स्टिट्यूशन के दायरे में रहकर काम करना था। राजा दुखी और परेशान था। अपनी परेशानी को दूर करने के लिए उसने पड़ोसी देशों के साथ सीक्रेट मीटिंग की और उनसे मदद मांगी। ऑस्ट्रिया और प्रूसिया के राजा मदद के लिए तैयार हो गए, क्योंकि उनको भी डर था कि कहीं उनके देश के लोग भी कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की सिस्टम की बात ना करने लगे। दोनों देशों ने फ्रांस पे हमला करने का प्लान किया। इससे पहले कि वो हमला करते, नेशनल असेंबली को यह बात पता चल गया और फ्रांस ने उल्टे ऑस्ट्रिया और प्रूसिया पे हमला कर दिया। लुई सिक्सटीन्थ की इस हरकत से नेशनल असेंबली को बहुत गुस्सा आया। उन्होंने राजा को उसके पद से हटा दिया और फ्रांस को एक रिपब्लिक घोषित कर दिया। यानी अब यहाँ लोग अपने रूलर्स को इलेक्ट कर सकते हैं। जिन लोगों ने अब सत्ता की बागडोर अपने हाथों में ली, उनको कन्वेंशन का नाम दिया गया। कन्वेंशन के जो मेन लीडर थे, उनका नाम था मैक्सिमिलियन रॉबस्पियर। उन्होंने फैसला किया कि लुई सिक्सटीन्थ को मार दिया जाए ताकि फ्यूचर में वो कोई नया प्लान ना बना सके। लुई सिक्सटीन्थ को गिलोटीन कर दिया गया। यह हैं मैक्सिमिलियन रॉबस्पियर, जिन्होंने लुई सिक्सटीन्थ को गिलोटीन करने का हुक्म दिया था। लेकिन मैक्सिमिलियन रॉबस्पियर यहीं पर नहीं रुके। उन्होंने उन सभी लोगों को मारना शुरू किया जो कन्वेंशन के अगेंस्ट थे। इस दौर को रेन ऑफ टेरर कहते हैं। अब लोग मैक्सिमिलियन रॉबस्पियर से भी तंग आ चुके थे, क्योंकि वह छोटी छोटी बातों की वजह से भी लोगों को गिलोटीन कर दिया करता था। और फिर वह दिन आया जब मैक्सिमिलियन रॉबस्पियर पर मुकदमा चला और उसे मौत की सजा मिली। मैक्सिमिलियन रॉबस्पियर को भी गिलोटीन कर दिया गया।
उसके बाद फ्रांस में डायरेक्टरी रूल स्टैब्लिश हुआ। इसमें फाइव मेंबर्स होते थे जो मिलजुल कर रूल करते थे। पांच मेंबर्स इसलिए थे ताकि पावर किसी एक के पास ना हो और ना ही पावर का मिसयूज हो। लेकिन इन पांचों मेंबर्स के बीच कोऑर्डिनेशन की कमी थी और इसकी वजह से काम ठीक से नहीं हो पा रहा था और इसका फ़ायदा उठाया नेपोलियन बोनापार्ट ने। नेपोलियन ने डायरेक्टरी रूल को ख़त्म करके अपने आप को फ्रांस का डिक्टेटर घोषित कर दिया। तो यह थी कहानी French Revolution की। पार्ट फाइव में चलिए जानते हैं कि French Revolution के दौरान कौन-कौन से मेन इवेंट्स हुए और वह कब-कब हुए। फिफ्थ मई 1789 को स्टेट जनरल की मीटिंग हुई ताकि टैक्स को बढ़ाया जा सके। ट्वेंटियथ जून 1789 को थर्ड स्टेट के लोगों ने अपने आप को नेशनल असेंबली घोषित किया और एक टेनिस कोर्ट में यह शपथ लिया कि वह एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे और राजा को सत्ता से उखाड़ फेंकेंगे। फोर्टीन्थ जुलाई 1789 में बेस्टाइल फोर्ट को थर्ड स्टेट के लोगों ने डेमोलिश कर दिया और यहीं से फ्रांसीसी क्रांति की शुरुआत होती है। 1791 में नेशनल असेंबली ने कॉन्स्टिट्यूशन बना लिया और कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की को इस्टेब्लिश किया। 1792 में फ्रांस ने ऑस्ट्रिया और प्रूसिया पे हमला किया और उसी साल फ्रांस को एक रिपब्लिक घोषित किया गया। 1793 में लुई सिक्सटीन्थ को गिलोटीन कर दिया गया। 1793 से 1794 के दौर को रेन ऑफ टेरर कहा गया क्योंकि मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर ने 3000 से ज़्यादा लोगों को गिलोटीन कर दिया। 1795 में फ्रांस में डायरेक्टरी रूल स्टैब्लिश हुआ। इसमें पांच मेंबर्स होते थे। 1799 में नेपोलियन बोनापार्ट ने अपने आप को फ्रांस का डिक्टेटर घोषित किया। पार्ट सिक्स को हम एक अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।